जय हिंद दोस्तों, Tyagi Trading Tips में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात होने वाली है आज मार्केट के अंदर बड़ी गिरावट क्यों देखने को मिली, अमेरिका से ऐसी कौन सी खबर आई, प्लस एक खबर और, टोटल मिला के दो से तीन रीजन है जो कि मार्केट के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। निफ्टी फिफ्टी के अंदर एक परसेंट की गिरावट भी पूरी नहीं है, लेकिन आपके पोर्टफोलियो का हाल बुरा हो गया है। मतलब कि जो प्रॉफिट था, जो प्रॉफिट कहीं पर दिखाई दे रहा था वो गायब हो चुका है। ये मार्केट की रियलिटी है, मार्केट ऐसा ही है, मार्केट ऐसा ही है। लेकिन अगर आप कुछ और समझ रहे हो मार्केट को तो बड़ी दिक्कत आपको होने वाली है। आपको लगता है कि एकदम से ही बहुत बड़ा पैसा बनने वाला है बिना कुछ मेहनत किए, बड़ी दिक्कत आपके साथ होने वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले आज की गिरावट का कारण क्या है उसके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं, फिर डिटेल में चर्चा करेंगे यहाँ पर कि आपका पोर्टफोलियो इतनी बुरी तरीके से क्यों गिर रहा है। ठीक है, तो ज़्यादातर शेयर नीचे ही नीचे ही नीचे ही जा रहे हैं लगातार। ठीक है, तो उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण यहाँ पर जो निकल कर आ रहा है, जो आपके पोर्टफोलियो के अंदर जो गिरावट हो रही है, देखिए जो अमेरिका से गिरावट, अमेरिका से जो बड़ी खबर आ रही है उसको तो कवर करेंगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं जो आपके पोर्टफोलियो के अंदर जो गिरावट देखने को मिल रही है बड़ी, उसके पीछे का कारण क्या है। देखिए सबसे पहली बात, मार्केट एक साथ ही भागता है ज़्यादातर केस में, सारे सेक्टर, ज़्यादातर सेक्टर, और वो एक साथ ही गिरता है क्योंकि पोर्टफोलियो में काफ़ी सारे शेयर हैं, उनके अंदर ज़बरदस्त गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। ठीक है, तो क्या आपने अपने पोर्टफोलियो के अंदर उन शेयर की लिस्ट देखी जो अभी दो साल पहले बड़े सस्ते थे, आज की डेट में महंगे हैं, और लेकिन आपने खरीद लिया, वो भी ह्यूज क्वांटिटी। देखिए आपका एक घमंड टूट रहा है यहाँ पर, जानते हो कौन सा ह्यूज क्वांटिटी मारने वाला घमंड, और दूसरा कि अपने से ही अनुमान लगा लिया कि ये शेयर तो बहुत तेजी दिखा सकता, गिरेगा तो नहीं, बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। आपने जो सोच लिया, अपने से अज्यूम कर लिया कि ये शेयर गिरने वाला नहीं है, भले ही कि उसने एक साल के अंदर चार गुना पैसा करके दे दिया हो, पिछले डेढ़ साल के अंदर सात गुना आठ गुना पैसा करके दे दिया हो, लेकिन आप मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि उसके अंदर गिरावट भी हो सकती है। पच्चीस रुपये का I R F C का शेयर जो पच्चीस तीस रुपये से नीचे इतने समय तक भागा ही नहीं शेयर, वो कौन सी ऐसी पावर थी जिसने रोक के रखा हुआ था? समझने की कोशिश करी कभी? मार्केट की रियलिटी के अंदर आओगे ना तो गिरावट पे ही खरीदोगे, जल्दीबाजी बिल्कुल कुछ नहीं, कोई न्यूज़ आ रही है कुछ नहीं, रिजल्ट अच्छा है कुछ नहीं, अच्छी खासी गिरावट पे खरीदोगे। और खरीदने की प्रिपरेशन आपकी होनी चाहिए। खरीदा एक दिन के अंदर नहीं जाता है, एक दिन के अंदर तो सिर्फ वही खरीद सकता है जिसको STOCK MARKET के अंदर बस आ गया वो, मतलब कि बहुत जल्दी के अंदर है, उसका दिमाग काम नहीं कर रहा है, उसके दिमाग में कुछ और ही चीज़ चल रही है, वो जल्दीबाजी में खरीदेगा ह्यूज क्वांटिटी, उसके बाद शेयर गिर जाएगा, फिर कहेगा नीचे खरीदने के लिए पैसे ही नहीं है। तो क्या आपके अंदर भी ये आदत है कि आप ह्यूज क्वांटिटी ही मारते हैं? कोई प्रिपरेशन आपकी नहीं है? आपने कभी ये नहीं सोचा कि मैं इस शेयर की गिरावट की मेरी पूरी तैयारी है और म्यूचुअल फंड की तरह मैं काम करूँगा? देखिए, म्यूचुअल फंड के अंदर जो भी काम करने वाले लोग हैं वो आज की डेट में ही बोल रहे हैं कि मार्केट पूरा क्रैश हो जाए अगर उनका ज़्यादा पैसा नहीं लगा। म्यूचुअल फंड के अंदर जो एसआईपी करने वाले लोग हैं ना, वो कह रहे हैं कि देखिए उनका तभी पैसा बनेगा। म्यूचुअल फंड का मतलब क्या है कि जो शेयर है उनका अलग-अलग वेटेज है, कुछ म्यूचुअल फंड बना हुआ है कि इतने शेयर्स का है, उनके अंदर तेजी बनेगी तो वो शेयर भी तेज, वो उनका यूनिट के अंदर भी तेजी बनेगी, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के क्या आप अपने मुँह से बोल सकते हो कि गिरावट चाहिए मुझे, मुझे सस्ते दाम पर ये शेयर चाहिए? बिल्कुल नहीं बोल सकते। आप तो खरीदने के बाद बस जी खरीद लिया मैंने, जितने भी शेयर खरीदे हैं अभी तक, क्या उनमें कोई प्रोसेस फॉलो किया आपने थोड़ा थोड़ा खरीद करके? ठीक है, सारे लोग अभी कुछ दिन पहले बड़ी बुराई कर रहे थे कि ये क्या है थोड़ा थोड़ा खरीदने का, हमारा ब्रोकरेज चला जाएगा। अरे मेरे भाई, ब्रोकरेज नहीं, तेरे पास पैसे नहीं है खरीदने के लिए। अब मेरी बात कोई गलत नहीं है, मार्केट को काफ़ी समय से देख रहा हूँ तो मुझे तो मालूम है कि आपके साथ क्या हो सकता है आने वाले टाइम में। देखिए, आपको एक ही चीज़ धोखा दे सकती है और कुछ नहीं, गिरावट। आप होल्ड भी कर सकते हो, होल्ड करने की भी कोई बात नहीं है, आप होल्ड भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन दूसरी बात, आप खरीदने से पहले किसी भी कंपनी को कितने दिन तक देखते हैं, क्या प्रिपरेशन है उसकी, टुकड़ों टुकड़ों में खरीदना आता ही नहीं है, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के देखिए, ऐसा नहीं कि सब कुछ खरा ख़त्म हो चुका है, बर्बाद हो चुका है। और मार्केट देखिए अभी भी ऐसा नहीं कि चौबीस हज़ार सात सौ के आसपास है। हाई देखेंगे इसका, देखिए हाई देखिए आप, फिफ्टी टू वीक हाई कितना है, छब्बीस हज़ार दो सौ सतहत्तर, ठीक है। तो क्या अभी कोई बड़ा क्रैश हो चुका है इस शेयर के, मतलब निफ्टी फिफ्टी के अंदर मार्केट निफ्टी फिफ्टी की जो पचास कंपनियां नहीं, ये तो टॉप पर ही है अभी मेरे भाई। टॉप पर पहुंचने के बाद ऊपर नीचे ऊपर नीचे शेयर होता है, रुकता है। क्या अभी अट्ठारह हज़ार के आसपास है, क्या चौबीस हज़ार के आसपास है, क्या बाईस हज़ार के आसपास है? नहीं, कहाँ है देख लीजिए। तो ये पावर किसकी है? अच्छी कंपनियों की। अच्छी कंपनियां ग्रोथ करेंगी, फाइनली आपके सामने है। निफ्टी फिफ्टी की बढ़िया शानदार कंपनियों ने अच्छी खासी ग्रोथ करी, बढ़िया पैसा बना के दिया, जो काफ़ी समय तक रुकी हुई थी उन्होंने अच्छा पैसा बना के आपको दे दिया है। जी अब क्या होगा, देखिए ना, पैसा बना के दे दिया तो फिर क्या होता है। तो सबसे पहले बड़ा कारण जो इस समय पोर्टफोलियो के अंदर खून खून देखने को मिल रहा है, लाल लाल देखने को मिल रहा है, उसके पीछे का कारण यही है सबसे बड़ा कि पिछले दो साल के अंदर ज़बरदस्त तेज़ी STOCK MARKET के अंदर बनी, लेकिन आपने एक बार भी ध्यान नहीं दिया कि मुझे थोड़ा खरीदना चाहिए या गिरावट पे खरीदना चाहिए या थोड़ा सा रुकना चाहिए।
ठीक है। तो अगर ऐसे ही जल्दीबाजी में काम करोगे तो आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर अगर बड़ी ज़बरदस्त तेज़ी बनी है और आपको वो बड़ा अट्रैक्टिव लग रहा है, वो थोड़ा सा ही गिरा था, अरे मेरे भाई कोई शेयर को भगाता है, कुछ लोग मिलके शेयर को भगाते हैं, खरीदारी उसके अंदर ज़बरदस्त करते हैं, शेयर ऊपर भाग जाता है, अगले दिन वो गिर भी सकता है, तीन दिन भागा दस दिन अगले गिर सकता है, ठीक है। तो ये मत सोचिए कि शेयर के अंदर गिरावट नहीं होती है, ज़बरदस्त बड़ी बड़ी गिरावटें देखने को मिलती है। अब आपको देख भी रहा होगा जहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि देखिए जब आप बड़े खुश होते हैं, जब आप ये सोचते हैं कि हाँ इसके अंदर तो इतनी बड़ी तेज़ी बनी, आपको मज़ा आया, एक रुपये से कोरोना वायरस से लेकर एक रुपये से लेकर अभी तक पचास पचपन रुपये तक पहुंच गया रिलायंस पावर, मज़ा आया ना, आया मज़ा, ठीक है। अब गिरावट भी धीरे धीरे देखने को मिल रही है, ठीक है। तो बहुत सारे शेयर्स के अंदर आपको मज़ा आया जी, उसके बाद गिरावट भी देखने को मिल रही है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो शेयर वहीं तक पहुंच जाएगा गिर गिर के, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि वो शेयर वहीं तक पहुंचेगा जहां से उसने उठना शुरू किया था। तो ओवरऑल मिला के पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया, बड़ी तेजी मार्केट के अंदर बनी थी, अब गिरावट देखने को मिल रही है। जो शेयर अभी जबरदस्त पैसा बना के दे रहे हैं वो कभी नीचे ही रेंग रहे थे। समझ बात आई? दिमाग लगाना पड़ेगा आपको, गिरावट पर ही आपको खरीदना है, ऐसे ही कहीं पर भी नहीं खरीदना। दूसरा सबसे बड़ा कारण यहाँ पर है, देखिए आज निफ्टी फिफ्टी की बात करें जो गिरावट हुई है, इसमें अगर आप उठा के देख लें, देखिए चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, आज थी निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी और एक्सपायरी वाले दिन कुछ ऐसा होता है, प्रीमियम कम रहते हैं या किसी की साइड का प्रीमियम कम होके कुछ दिनों से आप देख रहे हैं मार्केट भाग रहा भाग रहा भाग रहा है, लगातार भाग रहा है, ठीक है। पुट की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो नीचे दो सौ, ढाई सौ, दो सौ रुपये नीचे की पुट की वैल्यू कम हो गई, उन्होंने दो सौ रुपये आज गिरा दिया मार्केट को, ठीक है। जिसकी वजह से क्या था कि इक्कीस रुपये का भाव आज की डेट में ही इक्कीस रुपये का भाव एक सौ सत्तावन पहुंच गया और क्लोजिंग भी एक सौ पचास रुपये के आसपास हुई है। आप समझ सकते हैं कि बड़े प्लेयर ने कितना पैसा कमा लिया होगा। बीस रुपये की चीज़ सौ रुपये पहुंच जाती है, कितना पैसा बन जाता है, पाँच गुना। और ये पहुंचा कितना है समझ लीजिए आप, साढ़े सात गुने में से अगर उसने अपना पैसा दो गुना भी कर लिया, तीन गुना भी कर लिया, तब भी बड़ी बात है। मैं बोलता हूँ कि इन इतने समय में पचास परसेंट के रिटर्न भी अगर बन जाए तब भी बड़ी बात होती है, ठीक है। तो एक दिन के अंदर उसको चार गुना पाँच गुना पैसा जो करना होता है, इसकी वजह से वो कुछ नहीं देखता है, मार्केट के अंदर खून खराबा कर देता है, ठीक है। जैसे ही निफ्टी फिफ्टी के अंदर गिरावट होगी, पूरे मार्केट के अंदर रेड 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 हो जाता है। लोग इंट्राडे के अंदर ज़्यादा काम करते हैं, सेल मारनी शुरू कर देते हैं। रिटेल निवेशक कहते हैं हम ट्रेडर हैं और लग जाते हैं। होता भी है कुछ लोगों को फ़ायदा है। देखिए आज तो बहुत सारे शेयर्स लगातार नीचे ही गिर रहे हैं। नॉर्मली अगर कोई ट्रेडर लोग जित कोई सेल्स मार भी रहा होगा तो उसका अच्छा पैसा बन गया होगा। ऐसे मार्केट में जो लगातार सीधी सीधी गिरावट हो, मार्केट ऊपर नीचे ना हो रहा हो, तो उसमें सीधी सीधी गिरावट सेल मारनी लोग शुरू कर देते हैं। इंट्राडे वाले उस प्रेशर बनता है और शेयर गिर जाता है।
ठीक है, तो पहला पॉइंट आपको समझ में आएगा, बड़े प्लेयर को आज के दिन इतना बड़ा पैसा बनाना था जिसकी वजह से उसने पुट से पैसा बनाना था। पुट की बात करें तो चौबीस हज़ार नौ सौ की पुट है आज की एक्सपायरी वाली, सत्रह अक्टूबर की, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के सारा पॉइंट आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब मेन इसके अलावा और क्या पॉइंट है, इसके अलावा और पॉइंट है जो अभी आप देख रहे हैं दोस्तों। जब भी कोई बड़ा कंट्री, जैसे कि अमेरिका की बात करें, चाइना की बात करें, इंडिया की बात करें, जब भी किसी दूसरे देश पर अटैक करता है या फिर पर्टिकुलर किसी ग्रुप पर अटैक करता है, तो ये एक बहुत बड़ा न्यूज़ बन जाता है। समझ बात आई, खासकर अमेरिका। तो अमेरिका ने देखिए हूती पर अटैक किया है, उसकी साइट्स पर, ठीक है। तो आप कहेंगे हूती पर क्यों अटैक कर दिया भाई, हूती ने क्या बिगाड़ा है अमेरिका का? तो देखिए अभी जो लड़ाई चल रही है, हूती क्या है? हूती एक बहुत बड़ा संगठन है जो किसकी साइड, किसकी साइड ले रहा है? ईरान की। ईरान की साइड से लड़ रहा है। हमास किसकी साइड से लड़ रहा था? ईरान की तरफ से लड़ रहा था। कौन सप्लाई करता है इन सभी को हथियार? ईरान, ठीक है। तो जबरदस्त क्यों सप्लाई करता है कि इसराइल को खत्म करो, इसराइल को खत्म कर दो। तो अभी यहाँ पर सपोर्ट, अब देखिए अगर किसी वजह से इसराइल का कुछ हो गया तो फिर दिक्कत परेशानी किसको होने वाली है? अमेरिका को। भाई उसको बचा नहीं पाया, किसको बचा नहीं पाया? यूक्रेन को नहीं बचा पाया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी होगी, थोड़ा सा पॉइंट आपको नोट करना होगा। तो अभी तक इस युद्ध के पीछे का सबसे बड़े कारण दो हैं, इजराइल और ईरान। लेकिन इजराइल तो डायरेक्टली अपना बचाव कर रहा है, डायरेक्टली युद्ध के अंदर आया हुआ है। हर किसी को मालूम है कि इस युद्ध के पीछे ईरान का बड़ा योगदान है। तो क्या इसराइल को मालूम नहीं कि ये ईरान हमें मरवाना चाहता है, मार देना चाहता है? और ईरान नहीं जानता कि इसराइल भी मेरे पीछे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो अभी क्या है, ये जो संगठन है छोटे-छोटे, ये बड़ा नुकसान पहुंचा रहे हैं ईरान, किसको? इसराइल को। हमास की इतनी पावर, इतनी शक्ति, उसने पाँच हजार रॉकेट छोड़ दिए एक साथ ईरान पर, उस इजराइल पर, समझ बात है। उसके बाद अभी देखिए दो सौ रॉकेट फिर इजराइल पर दागे गए। तो इनमें से कोई भी नहीं चाहता कि इजराइल बचे, और इजराइल भी नहीं चाहता कि इनमें से कोई बचे, क्योंकि दुश्मन दुश्मन है, दुश्मन को कैसे कोई छोड़ा छोड़ेगा, ठीक है। तो आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, हम सब कुछ बचा कर बैठे हुए हैं अपने पोर्टफोलियो को, सब कुछ किस बेस पर कि हाँ डायरेक्टली ईरान से लड़ाई नहीं होगी। अब इस युद्ध के पीछे कौन है? ईरान। तो क्या हम ऐसे ही अज्यूम कर लें कि ईरान से लड़ाई नहीं होगी? जो इतना परेशान करके रख दिया इजराइल को, इतना परेशान करके रखा हुआ है, उसका जीना हराम कर दिया है, तो क्या टक्कर डायरेक्टली ईरान से नहीं होगी? ये आपको खुद सोचना है, इस पर खुद विचार करना है। हो सकता है, नहीं मालूम। लड़ाई हो सकती है, नहीं मालूम। नहीं हो सकती है, नहीं मालूम। मालूम नहीं है इस चीज़ का होगी क्या यहीं पर सब कुछ हो जाए, क्योंकि इजराइल का भी बड़ा नुकसान हो रहा है। देखिए पाँच हज़ार रॉकेट को ऊपर ही हवा में मारने के लिए पाँच हज़ार ही रॉकेट की जरूरत पड़ेगी। समझ बात आई है, पाँच हज़ार रॉकेट की ही जरूरत पड़ेगी।
पाँच हज़ार रॉकेट एक साथ छोड़ दिए, अब उनको हवा में मारना है तो पाँच हज़ार रॉकेट की ही ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए कितना कितना पैसा खर्च हो खर्च हो रहा है। हमास ही पीछे, हमास का भी, हमास के बहुत सारे लोगों को मार दिया गया है, किसके द्वारा? इसराइल के द्वारा। अब हूती हूती को बिल्कुल पूरी तरह से नष्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के अगर हम देखते हैं तो ये पूरा संग्राम यहाँ पर चल रहा है। इसमें अमेरिका भी अब कूद चुका है, क्योंकि अमेरिका को भी लग रहा है कि हूती बहुत परेशान करता जा रहा है, इसकी वजह से लड़ाई और ज़्यादा आगे बढ़ सकती है। तो अब ये हूती का काम यहाँ पर तमाम अगर होता हुआ नज़र आ जाता है और थोड़े दिन के लिए मामला अगर ठंडा हो जाता है तो बात एक अलग है। अगर इजराइल नहीं मानता है, आगे बढ़ता चला जाता है, तो एक बात एक अलग होगी। हमें और आपको किसी को कुछ मालूम नहीं है अभी, बस सिर्फ है कि हम अनुमान लगा सकते हैं कि अभी तक बड़ा दुख दे रहा है ईरान, ठीक है, बड़ा दुख दे रहा है ईरान। तो क्या अब ये आगे लड़ाई और आगे बढ़ने वाली है? अमेरिका ने अभी डायरेक्टली हूती पर अटैक किया है, क्या ईरान की, ईरान को भी और दूसरे लोग सपोर्ट करने वाले हैं? युद्ध का दायरा बढ़ेगा या फिर सिर्फ यहीं इस हूती का काम खत्म होने के बाद मामला ठंडा पड़ जाएगा? देखिए अनुमान तो ऐसा लग रहा था रसिया यूक्रेन का ही बहुत बड़ा पूरा यूक्रेन खत्म हो जाएगा। अटैक हुआ भी है, नुकसान भी हुआ है। रसिया यूक्रेन का मैटर थोड़ा सा कम, लेकिन यहाँ पर अब देखिए दो, दो चीज़ चल रही है यहाँ पर कि इजराइल और ईरान के बीच में क्या बड़ी लड़ाई होगी क्या नहीं होगी, ठीक है। ये बहुत बड़ा मैटर है। लगता तो यही है कि बड़ी लड़ाई नहीं हो सकती यहाँ पर, इनको ही नुकसान पहुँचाया जाएगा, लेकिन इजराइल जानता है कि अगर कोई मुझे मरवाना चाहता है तो वो ईरान है, तो जिससे पूरा खतरा हो क्या उसको कोई छोड़ेगा क्या? खुद अनुमान लगाइए, जो मेन मेन है उसको कोई छोड़ेगा क्या? ठीक है, नहीं अनुमान लगा सकते, ठीक है। तो सबसे बड़ा कारण इस समय जो मार्केट के अंदर जो धीरे धीरे गिरावट देखने को बीच बीच में मिल रही है, उसके पीछे का कारण ये है, और आज की इस गिरावट का सबसे बड़ा कारण भी यही है। और अगर हम बात करें तो बड़े प्लेयर को आज चार पाँच गुना पैसा करना था, इन न्यूज़ वगैरह के बिहाफ पर उसने कर लिया, ठीक है। तो सारा आपको सिनेरियो समझ में आ गया होगा कि किस किस कारण गिरावट, तीन कारण है। बड़ी तेज़ी बनी थी मार्केट के अंदर, आपने बिना सोचे समझे ऐसे ही हवा में ही खरीद रहे हैं, और वो भी गिरावट पे नहीं खरीदते हैं, बीच बीच में देखिए गिरावट होती है, उसके बाद उछाल भी मार रहे हैं शेयर बहुत सारे, दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट का, फिर उनके अंदर थोड़ी गिरावट हो जाती है। ये आपको समझना जरूरी है। अच्छी कंपनियों के अंदर काम कर सकते हैं आप, जरूरी नहीं कि किसी भी कंपनी ऐसी कंपनी के अंदर काम करें जो दस गुना पाँच गुना पैसा बना के दिया है। अच्छी कंपनी में जब कुछ भी समझ में ना आए तो बढ़िया एक नंबर की कंपनियाँ बता के आपको रखी उनमें जाइए, उनमें आप काम कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर कवर करेंगे यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें। तो पॉइंट आपको समझ में आया, बड़ी तेज़ी बनी थी जिसकी वजह से अभी गिरावटें हो रही हैं। आज बड़े प्लेयर को बड़ा पैसा बनाना था जिसकी वजह से आज गिरावट हुई है पुट से, ठीक है। दूसरा बात यहाँ पर कि अमेरिका, ये अभी युद्ध का दायरा बढ़ सकता है क्योंकि अमेरिका भी यहाँ पर अब डायरेक्टली इन्वॉल्व हो चुका है हूती को मारने के लिए, ठीक है। तो ये बड़ा एक कारण बन सकता है। आप देखते हैं आगे क्या होता है। वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।